उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदितेनाज जी, गोरगपुर के साउंसत बाई रविकिशन जी, उपस्तित युवा खिलाडियों, कोचेज, अभीभावगण और साथ्यों. सबसे पहले मैं महायोगी गुरु गोरगनात की पवित्र धर्ती को स्रद्धा पुर्वग नमन करता हूँ. साउंसत खेल प्रतियोगीता में शामिल हो रहे, सभी खिलाडियों को मैं बधाई देता हूँ, अपनी शुबकामनाई देता हूँ. आप सभी ने बहुत महनत की है, इस प्रतियोगीता में कुछ खिलाडियों को जीत मिली होगी, कुछ को हार का सामना करना पड़ा होगा, खेल का मैदान हो, या जीवन का मैदान, हार जीत हमेशा लगी रहती है. मैं खिलाडियों को यही कहूँगा, कि अगर आप यहां तक पहुँचे हैं, तो आप हारे नहीं हैं. आपने जीतने के लिए बहुत कुछ सीखा है, ज्यान अरजन किया है, अनुभव प्राप्त किया है, और यही तो सबसे बड़ी पूजी है. आप देखिएगा, आपकी स्पॉर्ट स्पिरिट कैसे भविश में आपके लिए सफलताओं के दरवाजे खोल देगी. मेरी विवासाथियों, मुझे बताया गया है कि इस प्रतियोगिता में कुस्ती, कबड़ी, होकी, जैसे खिलों के साथ साथ, चित्रकारी, लोकगीत, लोक नूर्तिय और तबला बांसुरियादी के कलाकरों ने भी भाग लिया है. ये एक बहुत ही सुन्दर, सरानिय और प्रेणा देने वाली पहला है. प्रतिबा चाहे खेल की हो या फिर कला संगीत की. उसकी स्पिरीट और उसकी एनरजी एक जैसी होती है. खास कर जो हमारी भारतिय विधाएं हैं, जो लोक विधाएं हैं, उन्हें आगे बढ़ाने की नैतिक जिम्मेदारी भी हम सब पर साजी जिम्मेबारी जाएं. रवी किशन जी, खुद तो इतने प्रतिभावान कलाकार है ही, इसलिए स्वाभाविक हैं, वो कला की एहमियत को बहुत अच्छे तरह से समझते हैं. मैं इस आयोजन के लिए रवी किशन जी को विशेश रुप से बढ़ाई देता हूँ. साथियों, बीते कुछ सब्ता में, साउसत खेल महाकुम में, ये मेरा तीसरा कारकम है. मैं मानता हूँ कि अगर भारत को दुनिया की स्रेश्ट स्पॉर्टिंग पावर बनना है, तो उसके लिए हमें नए नए तौर तरीके डूनने होंगे, नए रास्ते चुनने होंगे, नए व्यवस्ताओं का भी निर्मान करना होगा. ये सांसत खेल महाकुम ऐसा ही एक नया मार्ग है, नए व्यवस्ताओं है. खेल की प्रतिभाओं को आगे बढ़ाने के लिए ये बहुत जरूरी है कि स्थानिय स्तर पर निरंतर खेल प्रतियोगिता होती रहे. लोग सबास्तर पर इस तरह की प्रतियोगिताएं स्थानिय प्रतिभाओं को तो निकारती ही है. साथ ही पूरे खेत्र के खिलाडियों के मॉरल को भी बुष्ट करती है. आप देखिए इससे पहले जब गोरकपुर में खेल महाकम हुआ था तो उसमें करीब अठारा बिस हजार खिलाडियों ने हिस्सा लिया था. इस बार ये संख्या बढ़कर करीब 24-25 हजार हो गई हैं. इन में से करीब 9,000 तो मेरी बेटिया है. आप में से हजारों की संख्या में ऐसे युवा हैं जो किसी छोटे गाउं से आये हैं, छोटे कस्बे से आये हैं. ये दिखाता है कि साउसत खेल प्रदियोगिता हैं, किस तरह युवा खिलाडियों को नए अवसर देने का नया प्लेट्फरम बन रही हैं. साथियों, किशोर अवस्था में अक्सर हम देखते हैं कि बच्चे किसी उची चीच से किसी पैड की डाल को पकड़ करके लटकने लगते हैं कि उनकी लंबाई थुड़ी और बढ़ जाए. यानि उम्रक कोई भी हो, फिट रहने की एक भीतरी इच्चा हर किसी के मन में रहती हैं. हमार यहां एक समय था जब गाउं देहात में होने वाले मेलों में खेल कुद भी खूब होते थे, अखाडों में भी भाती-भाती के खेल कराये जाते थे, लेकिन समय बढ़ला और यह सारी पुरिणानी व्यवस्ताएं दीरे-दीरे कम होने लगी. हाला तो यह भी हो गए कि स्कूलों में जो पीटी के प्रियड होते थे, उन्हें भी टाइम पास का प्रियड माना जानने लगा. ऐसी सोच की वज़र से देश ने अपनी तीन-चार पीडियां गवा दी. ना भारत में खेल सुविधाएं बड़ी और ना ही नई खेल व्यवस्ताओं के ने आकार लिया. आप लोग जो टीवी पर तमाम तरह के टाइलेंट हंट कारकम देखते हैं, तो ये भी पाते हैं कि उसमें कितने ही बच्चे छोटे-छोटे शोटे शेहरों के होते हैं. ऐसे ही हमारे देश में बहुत सारा गुप्त और सुप्त सामर्त है, जो बहार आने के लिए लालाईत है. खेल की दुनिया में ऐसे सामर्त को सामने लाने में साउसत खेल महाकुम की बड़ी भूमी का है. आज देश में भाजपा के सेंकडो सामसत ऐसे खेल महाकुम्भों का आयुजन कमा रहे हैं. आप कलपना करिए कितनी बड़ी संख्या में युवा खेलाडियों को आगे बढ़ने का मोका मिल रहा है. इन प्रतियोगीताओं को से आगे बढ़कर कई खिलाडी राज़स्तर और राष्ट्रियस्तर पर खेलेंगे. आप में से ही ऐसी प्रतिभाय भी निकलेगी जो आगे जाकर ऑलिम्पिक्स जैसे अंतराष्ट्रिय आयोजनों में देश के लिए मेड़ जितेगी. इसलिए मैं साउसत खेल महाकुम को उस मजबूत नीव की तरह मानता हूँ जिस पर बविश की बहुत बव्य इमारत का निर्मान होने जा रहा है. साथियों, खेल महाकुम जैसे आयोजन के साथ ही आजदेश का जोर छोटे शहरों में, स्थानिय स्तर पर खेल सुविधाओं के निर्मान का भी है. गोरगपुर का रीजिनल स्पॉर्ट स्टेडियम इसका एक बड़ा उदहान है. गोरगपुर के ग्रामिन छेत्रों में युवाओं के लिए भी सौ से जादा खेल मैदान बनाये गए हैं. मुझे बताया गया है कि चोरी चोरा में ग्रामिन मीनी स्टेडियम भी बनाये जा रहा है. खेलों इंडिया मूवमेंट के तहट दूसरी खेल सुमिधाओं के साथ साथ खिलाडियों की ट्रेनिंग पर भी ध्यान दिया जा रहा है. अब देश एक होलिस्ट्रिक वीजन के साथ आगे बढ़ रहा है. इस साल के बजेट में इसके लिए कई प्रावधान किये गए हैं. 2014 की तुलना में खेल मंत्राले का बजेट अब करीब करीब तीन गुना जादा है. आज देश में अनेकों आधूरिक स्टेडियम बन रहे हैं. टॉप जैसी योजनाओं के जरिये खिलाडियों को ट्रेनिंग के लिए लाखों रुपियों की मदद दी जा रहे हैं. खेलों इंडिया के साथ साथ फिट इंडिया और योग जैसे अभियान भी आगे बढ़ रहे हैं. अच्छे पोशन के लिए मिलेट्स यानि मोटे अनाय पर जोर दिया जा रहा है. जवार, बाजरा जैसे मोटे अनाच सूपर फ्रूड की सेड़ी में आते हैं. इसलिए अब देश ने इने स्री अन्न की पहचान दी है. आप सभी को इन अभियानों से जुड़ना है, देश के इस मिशन को लीड करना है. आज ओलिपिक्स से लेकर दूसरे बड़े टूर्नामेंट्स तक जिस तरह भारत के खिलाडी मेर्ल जीत रहे हैं, उस लीड़सी को आप जैसे युवा खिलाडी ही आके बढ़ाएंगे. मुझे पूरा विश्वास है कि आप सब इसी तरह चमकेंगे, और अपनी सफलताओं की चमक से देश का नाम भी रोशन करेंगे. इसी शुब कामरा के साथ आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद.